आज मैं आपके लिए यूनिफाइट कॉंशर ऑलमप्याट के बारे में बात करने आई हूँ इस ऑलमप्याट के बारे में जानेंगे यह ऑलमप्याट क्या है इसमें कौन-कौन से सब्जेक्टी एक्जाम होती है आप रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 2024-2025 के लिए एक्जाम डेट क्या है, एक्जाम निशन फीज क्या है, रेजिस्ट्रेशन प्रोशेस क्या है और आप इस एक्जाम की प्यारी कैसे करवा सकते हैं अपने बच्चों की बुक्स हैं हाँ पर किस तरह मिलेंगे यह सारे चीज़े हमें हाँ पर देखेंगे कई बार ऐसा होता है कि कई ऐसे Olympiad है जो स्कूल के फ्रू ही करवाई जाते हैं तो इस Olympiad में प्लस पॉइंट यह है कि यह Olympiad ऑन्लाइन भी बच्चों को करवाई जाती हैं इंडिविजुल बच्चों भी ऑन्लाइन इस एक्जाम को देज सकते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं कि यहां पर जो है कौन-कौन से सब्जेक्ट के Olympiad करवाई जाते हैं यह मेंली यहां पांच सब्जेक्ट है जिसके Olympiad करवाई जाते हैं यूनिफाइट साइबर Olympiad जैसे कंप्यूटर Olympiad इंटरनेशनल जीके जेनरल नालेज ऑलंप्याड इंटरनेशनल इंगलेश ऑलंप्याड इंटरनेशनल माथमाटिक्स ऑलंप्याड और इंटरनेशनल साइन्स ऑलंप्याड यह पांच पेपर हैं जहां जेनरल इसके एक्जाम करवाई जाते हैं आफ्लाइन एक्जाम डेट है स्कूल के तुरू होता है जिसकी डेट है 29-2024 और ऑनलाइन एक्जाम जो डारेक्ट स्टुडेंट दे सकते हैं जो साइवार ऑलमप्याड के लिए 5-1-2025 जैसे यहां पर टिया वन नियू यहां पर स्टार्ट करवाया गया है मतलब इस ओलमप्याड ने इस फिल्ड को नहीं लिया है कई ऐसे ओलमप्याड है अब धीरे-धीरे ओनलाइन भी स्टार्ट कर रहे हैं इससे पहले भी मैंने कई ओलमप्याड के बारे में आपको बताया है जिसमें आपने देखा होगा कि ओनलाइन एक्जाम देने की में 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 फिल्ड करते हैं इस फ्रकार चलिए आगे देखते हैं नेक्स जो है आपका एंग्लिश ओलमप्याड जो यहां पर 2 6 11 और 2 12 12 यहां पर दी गई है जो भी एक देट स्कूल के दरदत चूच की जाएगी उस डेट को आपको देना होगा और आनलाइन जो है 12 ज प्रकार जो है आपका mathematics hall लंब पे आठ 30 से कर दो हजार पचीस यानि एक 30 जन्वरी को है और online direct student जो है 19 से को ली जाएगी इसी प्रकार science की जो है offline exam जो है चार बारा और तेरा बारा दो डेट जन्ती रहती है तो इस्कूल के द्वारा चुश की जाती है कि कौन से एक डेट को इस्कूल एक्जाम करवाएंगे और online exam जो है 2 फरवरी 2025 को है साथ ही यहाँ पर एक चीज यह हो जाता है कि unified monthly all-empat भी यहाँ पर करवाई जाते हैं जो chapter wise आप यहाँ पर देख सकते हैं more details यहाँ पर आजाती जो भी आप देना चाहते हैं यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और स्लेवर्स आपको यहाँ पर मिल जाता है आगे हम जानेंगे मोर देन 12 मिलियन प्लस स्टूडेंट इस ओलम्पियाड में पार्टिसिपेट करते हैं और फर्स्ट इंडियन आईएसो 9001 सर्टिफाइड और्गेनाईजेशन और टेस्टिं एसेस्मेंट है यह करीब 26 सालों से यह और्गेनाईजेशन औलम्पियाड एक्जाम करवा रहे हैं साथ ही अब यहाँ पर हम देख लेते हैं चैप्टर वाइस देखें यहाँ पर जवाब आएंगे तो सब्जेक्ट वाइस आपको इसके बारे में बताया गया है टॉपर कौन से हैं, रिकोनाईज क्या है, एडवांटेज क्या है और सैंपल पेपर आप यहाँ से देख सकते हैं साथ ही इसमें प्लास पॉइंट किया है कि रिफरेंस बुक भी यह आपको बताती है साथ ही आपको प्रिव्यू भी इसके दिख जाते हैं यहाँ से सब्सक्राइज कर देख जैसे sortus मान लिजे हम इहाँ से बड़ेंस बुक देख है तो class fourth की book में आपको जो भी subject की देखनी है जैसे मान लीजे हम यहाँ पर रिस्निंग की book देखते हैं जैसे आप रिस्निंग की book देखते हैं यह जो है class fourth के लिए इसकी price हो जाती ही 200 फिक इन यहाँ पर यह है कि आप book यहीं से आप purchase करके बच्चों को तैरी करवा सकते हैं शाथ ही आप book के preview भी यहाँ पर आप खरीदने से पहले देख सकते हैं नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर देखे topics दिया गया है following topics कौन पॉन से topics यहाँ पर cover किये गया है नन वर्वल और वर्वल रिजनिंग में शाथ ही आप पर click करके आप इसके samples भी देख सकते हैं कि actual में book में क्या बताया गया है पर हम book देख लेते हैं देखे रिजनिंग का इस प्रकार का आपका book आएगा brain mapping organization है जो इस तरह के book को प्रकाशित कर रहे हैं देखे वर्वल रिजनिंग में यह शारे topics आजाते हैं नर्वर्वल और यह देखे questions यहाँ पर आपको बताया गया है किस तरह का है इस तरह के आपके questions यहाँ पर दिए जा रहे हैं प्रैक्टेस के लिए तो इस तरह यह आप sample paper इसका देख सकते हैं और यहाँ से आप purchase कर सकते हैं यह direct site पर भी जाके brain mapping यहाँ से भी आप ले सकते हैं साथ ही आप जो है पीछे हम आ जाएंगे और unified olimpiart के बारे में बात कर दे हैं हम चलिए इसके बारे में और हम जानते हैं यहाँ से आपने देख लिए चार सब्जेक्ट है एक्जाम डेट हो गई एक्जामनिशन फीश अगर हमको देखना है तो इस पर हम क्लिक करते हैं जैसे मान लिए यहाँ से हम देख लेते हैं इसकी क्लास सेकेंड से तेन तक के बच्चे इस एक्जाम को दे सकते हैं एक्जाम सुट्यूल ऑफ लाइन एक्जाम डेट दोनों यहाँ पर डेट आपकी दी गई है एक्जामनिशन फीश 150 रुपेज पर olimpiart आपको लगती है जिसमें इसमें student deserve refer of olimpiart power pack suit 100 for set model and previous question paper अर्थात 150 की जो आप examination फीश देंगे उसमें ही बच्चों को 100 रुपीश का एक सेट दिया जाएगा power pack suit के नाम से जिसमें model paper and previous year के question paper रहेंगे एक्जाम इस्ट्रक्चर जो है रिजाइन किया गया है इस प्रकार से duration आपका 50 minutes का रहेगा और इसमें आपका यह हम computers का paper देख रहे है unified cyber, all empire यानी computer जिसमें आपको यह 4 paper add कि रहेंगे mental ability से 15 question, reasoning से 15 question, computer से 15 question and English से 5 question इस प्रकार यह slayvers design किये गए है कि किसी भी board में अगर आपका बच्चा पढ़ रहा है तो वो board जैसे CBC हो ICAC हो ICAC and other various other state board slivers सबको यह cover करता है detail award है हम पर क्या क्या मिलता है बच्चों को यह हम देख लेंगे the top ranker and next two ranker each class award laptop and tablet PC respectively and memo each the next seven ranker each rank 4 to 10 awarded with cash price rupees 1000 each and ranker class first to ninth from 125, 26, 50, 50, 51 each awarded to Olympiad coach online subscription worth इतने इतने रुपिस का मिलता है 100 top ranker को awarded रिया जाता है medal reasoning training book from MS brain या mapping academy की तरफ से इस प्रकार यह सारे बहुत सारे यहां पर prize मिलते हैं और school के दुआरा या बच्चा direct भी अगर form भर रहा है तो यह सारे आपको मिलते हैं जोन में यहां पर कौन-कौन से जोन हो जाते हैं यहां पर दिया गया how to apply तो direct आप यहां पर registration पर जाके आप apply कर सकते हैं नीचे application देखें यहां पर करीव award and reward rupees 1 करोर तक जाते हैं बच्चे को prepare Olympiad with Olympiad coach.com पर भी जाके आप इसके book purchase कर सकते हैं और Olympiad की त्यारी करवा कर सकते हैं साथ ही brain mapping academy से भी आप इसकी book को purchase कर सकते हैं इसके वारे में बताई गई है generation fundamental revolution है पर इसके जो है skill based exam होती है to provide benefit student on overall India, provide details analysis and feedback and low cost रहता है शाथ ही आपका जो है यहां पर mission इसका क्या रहता है exam का तो यहां पर अलग अलग जो है बताया गया है क्या mission है success series इस तरह की आएगी जो exam के शाथ previous year की आपको यह दिया जाएगा success book और previous year के questions पर रहेंगे और यहां से जाके आप download भी कर सकते हैं यहां से आप registration के लिए कहां से यहां पर आप जाएंगे direct download पर और यहां पर registration कर सकते हैं direct individual and school के थूँ यहां पर हो जाएगा जैसे यहां आप direct individual पर करते हैं तो आप इसके साइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको options मिल जाता है और यहाँ से आप कर सकते हैं Why Unified Council? Unified Council क्यों करना चाहिए यहाँ देखें Indian School के लिए Direct Home Indian Student यहाँ से क्लिक कर सकते हैं और International Student जो है यहाँ से क्लिक करके form को fill up कर सकते हैं India's first one ISO ISO 9009 certified organization है conducting Olympiad respectively for past 26 years help more than 12 million plus student इसमें participate किये हैं Best of Olympiad certified by Times of India के द्वारा इसको certified किये है Best Olympiad and highest dating of education world magazine इसकी रहती है यहाँ पर अलग से आप देख सकते हैं एक चीज़ यहाँ पर है 2024-25 के लिए online exam dates यहाँ पर आपको दिख रही है Computer, English, Math, Science, Science यह चार main paper ही यहाँ पर दिये जाते हैं Mock exam date यानि Final exams के पहले एक mock exam date भी यहाँ पर करवाई जाती है जैसे computers की final date है आपकी पाच जनवरी जबकि इसका mock test जो आपकी त्यारी होगी हो आप आप आपर देख सकते हैं 29-12, 29 December को एक final exam आप test कर सकते हैं कि आपकी त्यारी कैसे हैं पर last week पाच जनवरी को आप इसका final exam दे सकते हैं शाथ में आप यहाँ पर इस तरह अलग-अलग subject के सारे details आप यहाँ पर खोल कर देख सकते हैं यह चार paper के ही exam होते हैं I hope इसे related जो भी QD है आपकी पूरी हो गई होगी अगर कोई QD रह गई है conduct by 32 countries है यहाँ पर जो 32 countries में इसको conduct किया जाता है तो आज के लिए इतना ही I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो प्लीज हमारे चैनल को like कीज़े, subscribe कीज़े and share कीज़े और इसी प्रकार के educational वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहें Thank you